ये वीडियो साइंस के चैप्टर 4 का सेकेंड पार्ट है। हमने पिछली वीडियो में क्लास 8 के साइंस का चैप्टर 4 से स्टार्ट किया था पढ़ना, और इस चैप्टर का स्टार्टिंग का कुछ पोर्शन हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप साइंस वाले PLAYLIST में जाकर देख सकते हो। PLAYLIST में आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे जो कि मैंने अभी तक DAV public school के बच्चों के लिए बनाए हैं। वहाँ पे सभी videos subject wise, class wise separated है, तो आप कभी भी आसानी से उन वीडियोस को जाकर देख सकते हो। उनको देखना, और अगर आपको वो हेल्पफुल लगते हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह DAV public school के बच्चों के लिए डेली इस चैनल पर वीडियोज़ आते रहते हैं। तो हमेशा की तरह चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं, ताकि हमें पता चले कि कौन-कौन से टॉपिक हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है और कौन-कौन से टॉपिक है जिसको हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो पिछले वीडियो में यानी कि पार्ट 1 में हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया था, और उसके बाद इस वीडियो में यानी कि पार्ट 2 में हम लोग बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड Force के बारे में पढ़ेंगे और टाइप्स ऑफ Force के बारे में पढ़ेंगे। Force मेनली दो टाइप का होता है, एक है कॉन्टैक्ट Force और एक है नॉन कॉन्टैक्ट Force. और इसका भी बहुत सारा टाइप होता है, इसके अंदर भी बहुत सारा टाइप का Force है, सबको हम लोग डिटेल में इस वीडियो में पढ़ेंगे। सबसे पहला टॉपिक जो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड Force. तो सबसे पहले शॉर्ट में समझते हैं कि बैलेंस Force और अनबैलेंस Force कहने का मतलब क्या हुआ। मान लेते हैं कि दो बॉडी है और दोनों पे मल्टीपल फोर्सेस अप्लाई किए गए हैं। जैसे कि इस पे भी दो Force लगा है, दो डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन से, और इस पे भी दो Force लगा है। लेकिन पहले केस में क्या हुआ कि दो इक्वल Force अप्लाई किया जा रहा है, इधर से भी 10 न्यूटन और इधर से भी 10 न्यूटन। और दूसरे केस में अनइक्वल Force अप्लाई किया जा रहा है, इधर से 10 न्यूटन और इधर से 20 न्यूटन। तो इस केस में क्या होगा, जब दोनों तरफ से सेम Force अप्लाई किया जा, जा रहा है, इसलिए ये जो बॉडी होगा वो कहीं मूव होके नहीं जाएगा, बॉडी अपने जगह पे रुका रहेगा। लेकिन दूसरे केस में क्या है कि अलग-अलग Force अप्लाई किया जा रहा है, इधर से कम Force और इधर से ज़्यादा Force, तो यहाँ पे रिजल्टेंट Force जो होगा वो इस डायरेक्शन में काम करेगा और बॉडी इसी डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगा। आप ही सोचो, एक ऑब्जेक्ट को आप इधर से 20 न्यूटन का Force लगा के धकेलोगे और आपका दोस्त इधर से मात्र 10 न्यूटन का Force लगा के धकेलेगा, तो ऑब्जेक्ट ऑब्वियस सी बात है कि इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगी। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रही थी, दोनों तरफ से सेम Force लग रहा था, तो इन दोनों Force को हम लोग बैलेंस Force बोलेंगे। और यहाँ पे अलग-अलग Force लग रहा था और ऑब्जेक्ट मूव करना स्टार्ट कर दिया इस केस में, तो यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि इट इज अनबैलेंस्ड Force. यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में एक इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ पे लिखा है sometimes more than one force can act on an object. कभी-कभी एक ही ऑब्जेक्ट पे बहुत ज़्यादा Force, एक से ज़्यादा Force अप्लाई हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे हमने एग्जाम्पल में देखा The effect of all these force on the object would be due to the net force acting on it. और सभी फोर्सेस का इफेक्ट क्या होगा इसको पता करने के लिए हमें नेट Force पता करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे दो Force अप्लाई हो रहा था, यहाँ पे इस डायरेक्शन से भी 10 न्यूटन और इस डायरेक्शन से भी 10 न्यूटन, तो इन दोनों फोर्सेस का इफेक्ट क्या होगा इसको पता करने के लिए हम लोग को नेट Force पता करना पड़ेगा। तो यहाँ पे नेट Force जीरो हो जाएगा। कैसे जीरो होगा नेट Force अभी आगे हम लोग देखेंगे। यहाँ पे जो है एक साइड से 10 न्यूटन का Force अप्लाई हो रहा था और एक साइड से 20 न्यूटन, तो यहाँ पे इस बॉडी पे इफेक्ट क्या पड़ेगा इसको पता करने के लिए यहाँ पे भी हमें नेट Force पता करना पड़ेगा। यहाँ पे नेट Force आएगा 10 न्यूटन। कैसे 10 न्यूटन आएगा इसके बारे में अभी हम लोग आगे, आगे देखेंगे। एक्टिविटी नंबर 4 में भी हमें बताया गया है कि हम लोग अपने डेली लाइफ में बैलेंस Force और अनबैलेंस Force को कैसे एक्सपीरियंस कर सकते हैं। यहाँ पे एक कंटेनर है जिसको दो दोस्त एक ही डायरेक्शन से पुश कर रहे हैं। जब एक ही डायरेक्शन से पुश कर रहे हैं तो जो Force लग रहा है सिर्फ इसी डायरेक्शन से लग रहा है, लेकिन जो भी Force होगा इस डायरेक्शन से लगने वाला, सेम Force अगर इस डायरेक्शन से भी लग रहा होता है उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन से, तभी हम लोग इसको बैलेंस्ड Force बोलते हैं। लेकिन ये जो Force लगा रहे हैं ना दोनों मिलके, ये इस ऑब्जेक्ट के लिए अनबैलेंस्ड Force हो गया और इस केस में ये जो ऑब्जेक्ट होगा इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगा। और अगर हम लोग दूसरे फिगर में देखें तो यहाँ पे दोनों दोस्त में से एक इस डायरेक्शन से पुश कर रहा है और दूसरा दोस्त इस डायरेक्शन से पुश कर रहा है। तो इस केस में अगर दोनों के द्वारा लगाया गया Force इक्वल है, अगर इधर से भी 10 न्यूटन का Force लग रहा है और इधर से भी अगर ये 10 न्यूटन का ही Force लगा रहा है, तो ये बॉक्स मूव नहीं करेगा। और इस कंडीशन को हम लोग बोलेंगे कि ये एक बैलेंस्ड Force है। बैलेंस्ड Force में ऑब्जेक्ट जो होता है वो मूव नहीं करता है, सिर्फ अनबैलेंस्ड Force में ऑब्जेक्ट जो होता है वो मूव करना स्टार्ट कर देता है। अभी हम लोग बात किए थे कि मल्टीपल Force जब एक ही ऑब्जेक्ट पे अप्लाई होता है तो उस ऑब्जेक्ट पे उन मल्टीपल फोर्सेस का क्या इफेक्ट होगा उसको पता करने के लिए सबसे पहले हमें नेट Force पता करना पड़ता है। नेट Force को हम लोग रिजल्टेंट Force भी बोल सकते हैं। तो रिजल्टेंट Force या नेट Force कैसे फाइंड आउट करते हैं उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। अनबैलेंस्ड Force जब भी होगा तभी नेट Force कुछ आएगा, और अगर बैलेंस्ड Force होगा एक बॉडी पे तो नेट Force हमेशा जीरो आएगा। तो यहाँ पे अभी हम लोग कैलकुलेट करके देख लेते हैं इसको। यहाँ पे दोनों केस में अनबैलेंस्ड Force का एग्जाम्पल दिया गया है। दोनों जो बॉडी है दोनों पे अनबैलेंस्ड Force ही लग रहा है, बैलेंस Force कहीं पे नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे नेट Force या रिजल्टेंट Force हमें फाइंड करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एफ नेट इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा कि ऑब्जेक्ट पे कौन कौन सा Force लग रहा है। पहले केस में जो है ना ऑब्जेक्ट पे सेम ही डायरेक्शन से मल्टीपल Force लग रहा है। यहाँ पे देख सकते हो कि इस डायरेक्शन से ही एफ वन भी लग रहा है और इस डायरेक्शन से भी एफ टू ही लग रहा है। तो अगर सेम डायरेक्शन से ही मल्टीपल Force लगे तो हम लोग सभी को ऐड कर देते हैं। यहाँ पे एफ नेट क्या हो जाएगा, net force is equal to F one plus F two. मतलब अगर एक ऑब्जेक्ट पे दो Force एक ही डायरेक्शन से लग रहा है, एक 10 न्यूटन का है और एक 5 न्यूटन का है, तो रिजल्टेंट Force या नेट Force या इफेक्टिव Force हमें फाइंड करने के लिए दोनों को ऐड कर देना पड़ेगा।
एक 10 न्यूटन का Force लग रहा है, एक 5 न्यूटन का, तो इफेक्टिव Force क्या हो जाएगा, नेट Force क्या हो जाएगा, 10 newton plus 5 newton equal to 15 newton. आप कॉमन सेंस भी लगा के देखो कि अगर एक ऑब्जेक्ट पे हम लोग 10 न्यूटन का, एक ऑब्जेक्ट पे दो आदमी Force लगा रहे हैं, अगर एक 10 न्यूटन का लगा रहा है और एक 5 न्यूटन का लगा रहा है, तो उस ऑब्जेक्ट, उस ऑब्जेक्ट को कितना न्यूटन फील होगा, उस ऑब्जेक्ट को फील होगा कि उस पर 15 न्यूटन Force लग रहा है। वही यहाँ पे निकला ना, एफ नेट इक्वल टू 15। अब दूसरा सिचुएशन ऐसा भी हो सकता है कि एक ऑब्जेक्ट पे दो अलग-अलग Force लग रहे हो, लेकिन दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है, एक इस डायरेक्शन से लग रहा हो और एक इस डायरेक्शन से लग रहा हो, तो उस केस में रिजल्टेंट Force या नेट Force हम लोग कैसे निकालेंगे? उस केस में हम लोग क्या करेंगे, F net is equal to लिख देंगे, बड़ा वाला Force यहाँ पे जो भी होगा उसमें से छोटे वाले Force को घटा देंगे। यहाँ पे बताया गया है जैसा कंडीशन कि एफ टू जो है वो ग्रेटर है, मतलब यहाँ पे हम लोग करेंगे F two minus F one resultant force निकालने के लिए। आप इसको एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हो। मान लेते हैं कि इधर से 10 न्यूटन का Force लग रहा है और इधर से 5 न्यूटन का ही Force लग रहा है। 10 न्यूटन के Force से इधर से कोई पुश कर रहा है और इधर से कोई 5 न्यूटन का Force से पुश कर रहा है, तो 5 न्यूटन वाला तो हार जाएगा क्योंकि इसका Force कम है, और ऑब्जेक्ट जो होगा वो इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगा। अनबैलेंस Force में हमेशा ऑब्जेक्ट मूव करता है, तो इस पर जो रिजल्टेंट Force होगा वो कितना होगा, 10 न्यूटन इधर से लगा रहा था Force, लेकिन 5 न्यूटन तो उसका माइनस करवा दिया ना इधर से लगा के, अपोजिट डायरेक्शन से लगा के, तो इसका रिजल्टेंट Force जो आएगा 10 माइनस फाइव करना पड़ेगा हमें। तो वही हम लोग यहाँ पे करेंगे, एफ टू है 10 और माइनस फाइव करेंगे तो इसका रिजल्टेंट Force जो होगा होगा 5 न्यूटन। इसी तरह से हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगने वाला रिजल्टेंट Force फाइंड कर सकते हैं। अब बात आती है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पे बैलेंस Force अप्लाई हो रहा हो तो उस केस में नेट Force का वैल्यू क्या आएगा। तो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है उसके दोनों तरफ एफ Force लगा हुआ है, दोनों तरफ सेम Force से उसको पुल किया जा रहा है। मान लेते हैं ये Force का वैल्यू 10 न्यूटन है तो ये Force भी 10 न्यूटन ही होगा। तो इस केस में एफ नेट का जो वैल्यू है, नेट Force का जो वैल्यू है वो ज़ीरो आ जाएगा। कैसे? क्योंकि हम जानते हैं कि अगर दो अपोजिट डायरेक्शन में Force लगता है तो वहाँ पे नेट Force निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बड़े Force में से छोटे को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे तो कोई बड़ा Force या छोटा Force नहीं है, तो हम लोग किसी में से किसी को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, 10 न्यूटन माइनस 10 न्यूटन हो जाएगा, तो वैल्यू ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पे एफ का कुछ भी वैल्यू हो वही वैल्यू तो इस साइड भी आ जाएगा। यहाँ पे हम लोग 10 10 माने हैं, अगर 100 भी होता तो इस साइड भी 100 ही होता बैलेंस कंडीशन को फुलफिल करने के लिए। तो बैलेंस Force जब भी होगा उस केस में एफ नेट जीरो आएगा, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर बैलेंस Force किसी ऑब्जेक्ट पे लग रहा हो तो उस केस में ऑब्जेक्ट मूव नहीं करेगा, अपने ही जगह पे बने रहेगा। यहाँ पे हम लोग इस एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं इस चीज़ को। यहाँ पे दोनों डायरेक्शन से जब तक सेम Force अप्लाई किया जा रहा होगा तब तक ये रस्सी किसी तरफ नहीं गिरेगा। अगर ये तीनों मिलकर 100 न्यूटन का Force लगाकर इधर पुल कर रहे हो और अगर ये तीनों भी 100 न्यूटन का ही Force लगाकर इधर पुल कर रहे हो तो रस्सी किसी तरफ नहीं गिरेगी। लेकिन जैसे किसी भी एक साइड अगर 100 से एक भी बढ़ गया, एक न्यूटन भी बढ़ गया, 101 हो गया, तो रस्सी उसी साइड चली जाएगी, उसी साइड सब लोग गिर जाएंगे। तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि बैलेंस Force क्या होता है और अनबैलेंस Force क्या होता है, और दोनों कंडीशन में हम लोग नेट Force कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, सब कुछ हमने सीख लिया। अब बात आती है कि जितना कुछ हमने यहाँ तक पढ़ा उससे हम लोग क्या-क्या पॉइंट कंक्लूड कर सकते हैं, सभी पॉइंट को समझना है। यहाँ पे दो पॉइंट दिया गया है। पहला पॉइंट में लिखा है इक्वल एंड अपोजिट Force, जिसको हम लोग बैलेंस Force भी बोल सकते हैं, do not change the state of rest और मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट। इसका मतलब सिंपल यही हुआ कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, रुका हुआ है, और उस पर अगर हम लोग बैलेंस्ड Force अप्लाई कर रहे हैं, एफ इधर से भी और एफ इधर से भी, तो वो रेस्ट में ही रहेगा, उसका स्टेट ऑफ रेस्ट में कोई बदलाव नहीं होगा। और उसी तरह अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, मूव कर रहा है, उस केस में भी अगर हम लोग उस पर बैलेंस्ड Force अप्लाई करें, इधर से भी एफ Force और इधर से भी एफ Force, तो वो जिस स्पीड से बढ़ रहा है उसी स्पीड से बढ़ता रहेगा, उसका स्पीड ना घटेगा ना ही उसका स्पीड बढ़ेगा। They may however cause a change in the size और शेप ऑफ the object, लेकिन बैलेंस Force के कारण ऑब्जेक्ट के साइज और शेप में बदलाव आ सकता है। और जो दूसरा पॉइंट है उसमें लिखा है अनइक्वल, और जिसको हम लोग अनबैलेंस्ड भी बोल सकते हैं, अनइक्वल फोर्सेस में lead to change in the state of rest और motion as well as change in the size और शेप ऑफ एन ऑब्जेक्ट। अगर किसी ऑब्जेक्ट पे अनबैलेंस्ड Force अप्लाई हो रहा हो, मान लेते इधर से एफ Force अप्लाई हो रहा है और इधर से टू एफ Force अप्लाई हो रहा है, उसी Force का दुगुना, तो अलग-अलग Force अप्लाई हो रहा है तो अनबैलेंस्ड तो हो गया। तो इस केस में क्या होगा, उसके स्टेट ऑफ रेस्ट या मोशन में भी बदलाव आएगा, यानी कि अगर ये रेस्ट में है तो मोशन में चला जाएगा, और अगर मोशन में है तो हो सकता है रेस्ट में चला जाए या इसका स्पीड में बदलाव आ जाए। उसके बाद इसका साइज और शेप में भी बदलाव आ जाएगा, जो कि इसमें भी हुआ था। ये चीज़ कॉमन है दोनों में, लेकिन जो यहाँ पे स्टेट ऑफ रेस्ट और मोशन में जो बदलाव हुआ अनबैलेंस Force के कारण, बैलेंस Force के कारण ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे डू you know में एक बहुत ही महान साइंटिस्ट न्यूटन के बारे में बताया गया है। उनके बारे में जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हम यहाँ पे कॉल आउट कर देते हैं, आप उसको याद रखना क्योंकि एग्जाम में वो सब पूछा जाता है। सबसे पहले न्यूटन का जन्म हुआ था 1642 यानी 1642 में हुआ था, और उनका मृत्यु 1727 में हुआ था, ये आपको याद रखना है। उसके बाद उन्होंने बहुत सारे बुक्स लिखे थे जिनमें कि दो इंपॉर्टेंट बुक्स है, प्रिंसिपल और ऑप्टिक्स, ये दोनों बुक का नाम आपको याद रखना है। उसके बाद आपको ये भी याद रखना है कि उन्होंने ही ग्रेविटेशनल थ्योरी दिया था, ग्रेविटेशन के बारे में जितना कैलकुलेशन हम लोग करते हैं सब उन्होंने ही बताया था। आपको स्टोरी भी पता होगा, वो पेड़ के नीचे बैठे थे, सेब के पेड़ के नीचे, और उनके सिर पे एक सेब गिरा था, उसके बाद उनके दिमाग में आइडिया है कि ये सेब नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं चला गया, और उसके बाद उन्होंने ग्रेविटेशनल थ्योरी दिया। हम लोग के सिर पे गिरता तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग तो पहले उसको काट के खा लेते, क्योंकि पढ़ाई का याद तो सिर्फ एग्जाम के टाइम में आता है, है कि नहीं। न्यूटन के बारे में आपको ये भी याद रखना है कि न्यूटन ने ही लॉज ऑफ मोशन दिया था, और जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है ना, उसी को यूज़ करके रॉकेट्स बनाए जाते हैं। रॉकेट जो उड़ते हैं वो न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन को फॉलो करते हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक हमें पढ़ना है उसका टाइटल है टाइप्स ऑफ Force. Force कितने टाइप के होते हैं सब हम लोग यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे। तो Force मेनली दो टाइप का होता है, एक होता है कॉन्टैक्ट Force और एक होता है नॉन कॉन्टैक्ट Force. इसके नाम से ही आपको मतलब पता चल गया होगा। कॉन्टैक्ट Force तब लगता है जब एक बॉडी दूसरे बॉडी पे Force लगा रहा हो और दोनों के बीच में कॉन्टैक्ट हो कुछ भी। और नॉन कॉन्टैक्ट Force तब लगता है जब एक चीज़ दूसरे चीज़ पे Force लगा रहा हो, एक बॉडी दूसरे पे Force लगा रहा हो और दोनों के बीच में कोई कॉन्टैक्ट ना हो, उस केस में हम लोग बोलेंगे कि it is non contact force. अब यहाँ पे देखो कॉन्टैक्ट Force का दो एग्जाम्पल है, एक है मस्कुलर Force, दूसरा है फ्रिक्शनल Force, दोनों को हम लोग समझेंगे। और नॉन कॉन्टैक्ट Force का तीन एग्जाम्पल है, एक है ग्रेविटेशनल Force, ये आपको पता होगा, दूसरा है मैग्नेटिक Force और तीसरा है इलेक्ट्रिक Force. अब सभी Force को हम लोग एक एक करके डिटेल में समझते हैं। तो जैसा कि अभी हम बताए कि जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे पे Force लगा रहे होते हैं और दोनों के बीच में एक कॉन्टेक्ट बना हो तो उस केस में हम लोग बोलेंगे कि ये कॉन्टेक्ट Force है। तो इसको डिफाइन कैसे करेंगे एग्जाम में अगर पूछ दिया जाए तो हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं इसके लिए। We call those force as contact force which result when two interacting bodies are in direct physical contact with each other. अगर दो बॉडी जो कि इंटरेक्ट कर रहा है, एक दूसरे पे Force लगा रहा है, दोनों के बीच में अगर फिजिकल कॉन्टेक्ट बन रहा है, दोनों एक दूसरे से टच्ड है, तो उस केस में हम लोग बोलेंगे कि वो कॉन्टेक्ट Force है। कॉन्टेक्ट Force का जो पहला एग्जाम्पल है वो है मस्कुलर Force. मस्कुलर Force हम लोग हर ऐसे Force को बोल सकते हैं जो कि मसल्स के हेल्प से लगाया जा सकता है, और मसल किसी का भी हो सकता है, ह्यूमन का भी हो सकता है और एनिमल्स का भी हो सकता है। तो यहाँ पे जो पिक्चर में दिखाया गया है ना, ये एनिमल पुल कर रहा है इस वाले कार्ट को, तो इस केस में एनिमल अपने मसल्स का यूज़ कर रहा है इसको पुल करने के लिए और Force लगा रहा है। तो यहाँ पे जो मसल यूज़ हो रहा है इसको हम लोग मस्कुलर Force बोलेंगे, और ये भी एक एग्जाम्पल हो गया कॉन्टेक्ट Force का। अगर हमें मस्कुलर Force को डिफाइन करने के लिए बोला जाए, एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए, तो हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लाइन में इसको डिफाइन कर सकते हैं। The effort और force is caused by action of muscle in our body is called muscular force. ऐसे हम लोग इसको डिफाइन कर सकते हैं। अगर हमारे बॉडी के मसल के द्वारा कोई Force लगाया जा रहा है या किसी एनिमल के मसल के द्वारा कोई Force लगाया जा रहा है तो उसको हम लोग मस्कुलर Force बोलेंगे। कॉन्टैक्ट Force का दूसरा जो एग्जाम्पल है वो है फ्रिक्शनल Force. अब ये फ्रिक्शनल Force क्या होता है, हम लोग जानते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब मूव कर रहा होता है हमारे अर्थ के सरफेस पे तो कुछ दूर जाने के बाद अपने आप वो रुक जाता है।
जैसे कि अगर हम लोग एक बॉल को ज़मीन पे रोल करवा दें तो बॉल थोड़ा दूर जाएगा, उसके बाद अपने आप रुक जाएगा। उसी तरह जब हम लोग साइकिल चलाते हैं तो साइकिल भी अपने आप, अगर हम लोग पैडल करना बंद कर दें साइकिल को, तो साइकिल रोड पे जाएगा और अपने आप कुछ दूर जाके रुक जाएगा साइकिल। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि एक Force दोनों चीज़ को रोक रहा है आगे बढ़ने से, और जो Force इन दोनों को आगे बढ़ने से रोक रहा है ना, उसी Force को हम लोग बोलते हैं फ्रिक्शनल Force. फ्रिक्शनल Force का जो डायरेक्शन होता है वो हमेशा अप्लाइड Force के अपोजिट होता है। जैसे कि अगर एक सरफेस पे कोई ऑब्जेक्ट रखा गया है और इस ऑब्जेक्ट पे हम लोग इस डायरेक्शन में Force अप्लाई करें तो फ्रिक्शनल Force क्या होगा, वो अपोजिट डायरेक्शन में काम करेगा। फ्रिक्शनल Force लगाने वाला ये सरफेस ही होता है। सरफेस क्या करेगा, इस ऑब्जेक्ट को इधर बढ़ने से रोकेगा। हम लोग अगर खींचना बंद कर दे तो ये जो ऑब्जेक्ट आगे बढ़ रहा था ना, वो रुक जाएगा। रुका क्यों? क्योंकि ये जो Force लग रहा है ना अपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शनल Force, वही उसको रोक देता है। फ्रिक्शनल Force हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है। अगर फ्रिक्शन हमारे लाइफ में नहीं होता ना तो हम लोग ठीक से चल भी नहीं पाते। जैसे हम लोग पैर आगे बढ़ाते रखते ज़मीन पे, वैसे हमारा पैर फिसल जाता, क्योंकि फ्रिक्शन वहाँ पे नहीं होता तो हमारे पैर को होल्ड करके रखने के लिए कोई हेल्पफुल होता ही नहीं। तो फ्रिक्शन इसी तरह हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है। अगर किसी चीज़ को हम लोग होल्ड कर पाते हैं ना तो फ्रिक्शन के वजह से ही कर पाते हैं। अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो वो जिस ऑब्जेक्ट को हम लोग पकड़ते वो ऑब्जेक्ट अपने आप नीचे गिर जाता। फ्रिक्शन के बारे में यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हम हाईलाइट कर देते हैं। यहाँ पे लिखा है the magnitude of friction force depend upon the nature of two surface in contact. Friction force कितना ज़्यादा होगा या कितना कम होगा ये डिपेंड करता है सरफेस पे। सरफेस जैसा होगा, सरफेस ज़्यादा खुरदरा होगा तो फ्रिक्शन Force ज़्यादा होगा, सरफेस कम खुरदरा होगा तो फ्रिक्शन Force कम होगा। आपको भी पता है, नॉर्मल चीज़ है। उसके बाद the direction of frictional force is usually opposite to the direction of motion of the object. ये अभी हम बताएं, अगर ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में मोशन कर रहा है तो फ्रिक्शन Force उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। सिंपल चीज़ है, इसको भी आप याद रखना। तो यहाँ तक हमने कॉन्टेक्ट Force के बारे में पढ़ लिया। अब जो दूसरा टॉपिक हमें पढ़ना है वो है non contact force. Non contact force का सबसे पहला एग्जाम्पल है Force ऑफ ग्रेविटेशन। अब ग्रेविटेशन का आविष्कार किसने किया था, कैसे किया था, आपको हम बता चुके हैं। आइजैक न्यूटन ने किया था। वो पेड़ के नीचे बैठे थे, उनके सिर पे सेब गिरा, उसके बाद उन्होंने रिसर्च किया और उन्होंने पता लगाया कि ये जो सेब है वो ग्रेविटी के कारण नीचे गिरा और ग्रेविटी के कारण ही ये ऊपर नहीं जा पाया। यहाँ पे स्टार्टिंग में वही स्टोरी बताया गया है, आप इसको रीड कर लेना। इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ से स्टार्ट है। यहाँ पे न्यूटन का थिंकिंग बताया गया है कि उस समय न्यूटन ने क्या सोचा होगा। यहाँ पे लिखा है the falling apple is getting accelerated, there must be a force acting on the apple. जो एप्पल है वो नीचे गिर रहा है, क्यों? क्योंकि उस पर जरूर कोई Force काम कर रहा है, उसको कोई ना कोई चीज खींच रहा है। If the force can reach to the top of the highest level of tree might not reach even further all the way to moon. उन्होंने सोचा कि ये जो एप्पल है ना, यहाँ तक Force पहुंच पा रहा होगा तभी तो एप्पल नीचे गिर गया, लेकिन ये जो ट्री जितना हाइट का है ना उससे आगे Force नहीं जा पाता होगा, नहीं तो हमारा मून भी नीचे गिर जाता। मून पर अगर वो Force पहुंच जाता, ग्रेविटेशनल Force जिसको उन्होंने बाद में नाम दिया, अगर मून तक वो पहुंच जाता तो मून को भी नीचे खींच लेता, लेकिन उन्होंने सोचा कि मून तक शायद नहीं पहुंच पाता होगा। By such reasoning Newton came to the conclusion that any two objects in the universe exert gravitational attraction on each other. बाद में वो इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि हमारे यूनिवर्स में अगर कोई भी दो सेलेस्टियल बॉडी है, कोई भी दो ऑब्जेक्ट है, तो दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे पे ग्रेविटेशनल Force अप्लाई करता है, एक दूसरे को खींच के हमेशा रखता है। और जो Force दोनों के बीच में अप्लाई हो रहा होता है ना, उसका वैल्यू उन्होंने कैसे फाइंड किया वो भी उन्होंने बताया। Force का वैल्यू क्या होगा, this force is directly proportional to the product of their masses. मतलब अगर एक सेलेस्टियल बॉडी का मास m1 है और दूसरे बॉडी का मास m2 है, तो उसका जो Force होगा दोनों के बीच में लगने वाला वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the product of their masses, मतलब m1 into m2। F is directly proportional to m1 m into m2 कहने का मतलब हुआ कि ये प्रोडक्ट का वैल्यू जितना ज़्यादा आएगा उतना ही ज़्यादा Force का वैल्यू आएगा। एकदम सिंपल चीज़ है। उसके बाद उन्होंने ये भी बताया कि it is inversely proportional, यानी कि the force is inversely proportional to the square of distance between them. मतलब उन दोनों के बीच में कुछ तो डिस्टेंस होगा, मान लेते हैं डिस्टेंस are है, तो ये जो Force होगा ना वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा to the square of distance between them. मतलब डिस्टेंस का स्क्वायर करेंगे, वन के नीचे डालेंगे उसको, और इसको अगर हम लोग ऐसे लिख देंगे तो इसका मतलब हुआ इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इसका मतलब ये हुआ कि डिस्टेंस का स्क्वायर का वैल्यू जितना ज़्यादा होगा Force का वैल्यू उतना ही कम होगा। डिवाइड के नीचे है ना ये, तो इन दोनों को अगर हम लोग कंबाइन करें तो ये हो जाएगा force is directly proportional to the m one into m two by r square. इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ोगे क्लास नाइन में। The weight of an object is a measure of gravitational force exerted on that body by the earth. और किसी चीज़ का हम लोग वेट निकालते हैं ना, वो एग्जैक्टली है क्या, वो ग्रेविटेशनल Force का वैल्यू है। जिस ऑब्जेक्ट का वेट जितना ज़्यादा होगा, हमारा अर्थ उस ऑब्जेक्ट पे उतना ज़्यादा ग्रेविटेशनल Force अप्लाई कर रहा है। अब हम लोग नॉन कॉन्टेक्ट Force को डिटेल में पढ़ लेते हैं। सबसे पहला जो नॉन कॉन्टेक्ट Force था ग्रेविटेशनल Force, उसके बारे में तो हमने do you know में डिटेल में पढ़ लिया। नॉन कॉन्टेक्ट Force को अगर डिफाइन करना हो हमें तो हम लोग कैसे करेंगे, उसके बारे में हम लोग यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखा है we call those forces as non contact force which can cause their effect even when the two interacting bodies are not in direct physical contact with each other. अगर दो बॉडी एक दूसरे के साथ फिजिकल कांटेक्ट में नहीं भी है, दोनों बॉडी अलग-अलग है, दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, फिर भी एक बॉडी दूसरी बॉडी पे अगर Force लगाता है तो ऐसे फोर्सेस को हम लोग नॉन कॉन्टेक्ट Force बोलेंगे। नॉन कॉन्टेक्ट Force का पहला जो एग्जाम्पल है वो है ग्रेविटेशनल Force. हम लोग जानते हैं कि हमारे अर्थ के सरफेस के ऊपर अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो वो चाहता है कि हमारे अर्थ के सरफेस पे गिर जाए, क्योंकि हमारा अर्थ जो है वो एक Force लगाता है उस ऑब्जेक्ट पे, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रेविटेशनल Force, और उसी Force के कारण हर ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस की तरफ गिरना चाहता है। तो ऐसे Force को हम लोग ग्रेविटेशनल Force बोलेंगे। नॉन कॉन्टेक्ट Force का दूसरा जो टाइप है वो है मैग्नेटिक Force. मैग्नेटिक Force के बारे में तो आपने क्लास सिक्स में भी पढ़ा होगा। मैग्नेटिक Force हम लोग कहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं, जब एक मैग्नेट के पास हम लोग लोहा को लाते हैं तो एक Force दोनों को खींच के एक साथ ले आता है, उसी Force को हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक Force. या अगर हम लोग एक मैग्नेट को दूसरे मैग्नेट के पास भी ले जाएंगे तो दोनों चिपक जाएगा, दोनों एक दूसरे को किसी Force के साथ खींच लेता है, उसी Force को हम लोग बोलेंगे मैग्नेटिक Force. मैग्नेट का एक खासियत होता है कि मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं, एक होता है साउथ पोल और एक होता है नॉर्थ पोल। और मैग्नेटिक लाइंस ऑफ Force जो होते हैं नॉर्थ पोल से निकलकर साउथ पोल में जाते हैं, नॉर्थ पोल से निकलकर साउथ पोल में जाते हैं। तो ये जो लाइंस होते हैं ना, इन्हीं के कारण नॉर्थ और नॉर्थ में रिपल्सन होता है, दोनों नहीं चिपकेंगे। अगर दो मैग्नेट हम लोग लेंगे और दोनों का नॉर्थ नॉर्थ पोल को हम लोग चिपकाना चाहेंगे तो वो नहीं चिपकेगा। और अगर हम लोग नॉर्थ और साउथ पोल को चिपकाना चाहें तो दोनों चिपक जाएगा फटाक से, क्योंकि मैग्नेटिक लाइंस ऑफ Force जो होते हैं नॉर्थ से लेकर साउथ तक जाते हैं और यहाँ पे कनेक्शन बन जाता है दोनों के बीच और दोनों चिपक जाते हैं। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि like poles of two magnet repel each other and unlike pole of two magnet attract each other. मतलब अगर लाइक पोल रहेगा, नॉर्थ नॉर्थ या साउथ साउथ रहेगा तो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेगा, दोनों एक दूसरे से दूर जाना चाहेगा। और अगर अनलाइक पोल रहेगा जैसे कि नॉर्थ साउथ या साउथ नॉर्थ, तो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, दोनों एक दूसरे के साथ चिपक जाएगा। नॉन कॉन्टेक्ट Force का सबसे अंतिम जो एग्जाम्पल है वो है इलेक्ट्रिक Force. इलेक्ट्रिक Force क्या होता है? अगर इलेक्ट्रिसिटी के कारण या चार्ज के कारण अगर कोई दो ऑब्जेक्ट के बीच में अट्रैक्शन हो रहा हो या रिपल्शन हो रहा हो तो उस केस में हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे इलेक्ट्रिक Force काम कर रहा है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे इसको एक एक्टिविटी के थ्रू समझ सकते हैं। हम लोग जानते हैं कि हम लोग इसको क्लास सेवन में भी पढ़े थे। हम लोग जानते हैं कि अगर हम लोग ग्लास रॉड को सिल्क क्लोथ के साथ रब करेंगे तो उस केस में क्या होगा कि ग्लास रॉड जो होगा ना वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। ये जो ग्लास रॉड है ये प्लस चार्ज इस पर ज़्यादा जमा हो जाता है। उसके बाद अगर हम लोग इबोनाइट रॉड को रब करेंगे उल के साथ, ऊन के साथ, तो उस केस में इबोनाइट रॉड जो होता है ना वो नेगेटिवली चार्ज हो जाता है। तो ये इबोनाइट रॉड नेगेटिवली चार्ज हो गया, ये नेगेटिवली चार्ज हो गया, ये भी नेगेटिवली चार्ज हो गया। तो अब क्या होगा कि ये जो नेगेटिव नेगेटिव है ना ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करने लगेगा, एक दूसरे से दूर भागेगा। और अगर हम लोग इसको इसके पास लाएंगे ना तो ये दूर भागने लगेगा, उधर घूम जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे जो ग्लास रॉड है ये पॉजिटिवली चार्ज है और जैसे ये नेगेटिवली चार्ज एबोनाइट रॉड इसके पास लाएंगे तो दोनों एक दूसरे में चिपक जाएगा। तो यहाँ पे दोनों के बीच में जो रिपल्शन हो रहा है, दोनों एक दूसरे से भाग गया, अलग हट गया, और यहाँ पे दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन हो गया, दोनों एक दूसरे के साथ चिपक गया। तो इनके बीच भी तो कोई Force ही काम कर रहा होगा ना, तभी तो दोनों एक दूसरे के दूर जा रहे हैं और एक दूसरे के पास आ रहे हैं। तो इसी Force को हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक Force. जैसे मैग्नेट में सेम पोल एक दूसरे को रिपेल करते थे और अपोजिट पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते थे, वैसे यहाँ पे भी होता है। Like charges repel and unlike charges attract each other. अब अगर इलेक्ट्रिक Force का आपको डेफिनेशन पूछ लिया गया तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हो। हम लोग लिखेंगे we know that like charges repel and unlike charges attract each other. This attraction or repulsion between charges is due to electric force between them. ऐसे करके हम लोग इलेक्ट्रिक Force को डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ तक हमने इस वीडियो में इन सारे टॉपिक्स को पूरा पढ़ लिया। ये पार्ट टू था और पार्ट वन में हमने इन सारे टॉपिक्स को पढ़ लिया था। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आप साइंस वाले PLAYLIST में जाकर देख लेना। उसके बाद ये सब जो टॉपिक बचा है इसको हम लोग कोशिश करेंगे कि एक ही पार्ट यानी कि पार्ट थ्री में कंप्लीट कर लें। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ जब भी अवेलेबल होगा तो आप उसको हमारे वेबसाइट davguru dot in पे जाकर डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे बस आपको चैप्टर का नाम सर्च करना होगा और जो भी पीडीएफ अवेलेबल होगा डाउनलोड करने को उसका लिंक आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और मुझसे कोई भी डाउट अगर आप डायरेक्टली पूछना चाहते हो तो आप मुझसे फेसबुक, इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इस चैप्टर के अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।